Hello traders, welcome back to my channel equity star. Traders, आज की इस video में सबसे पहले यहाँ पे banknifty का एनालिसिस को हम लोग देखने वाले हैं। इसके बाद हम लोग nifty के एनालिसिस को देखेंगे। अब देखिए गाइस, यहाँ पे अगर प्रीवियस डे के अकॉर्डिंग ओनली banknifty को देखें तो यहाँ पे मार्केट क्या किया है, एक बार रिट्रेस किया है जहाँ पे बायर्स को ट्रैप करने के बाद नीचे गया और यहाँ पे अगेन अप साइड का मतलब एक टॉप यहाँ पे लगाया, दूसरा टॉप यहाँ पे लगाया और बार बार क्या कर रहा है, रिजेक्ट कर रहा है, बार बार क्या कर रहा है, रिजेक्ट कर रहा है। और यहाँ से जो ये जो रिजेक्शन है ना, इस रिजेक्शन से नीचे आके लास्ट टाइम क्लोजिंग किया है। इसका मतलब होता है या तो आप इसको एम पैटर्न ले सकते हो या आप इसको डबल टॉप कंसीडर कर सकते हो। दोनों के अकॉर्डिंग जो नेक लाइन होता है वो हमारा ये वाला होगा, जिसको हम लोग 51,300 कंसीडर कर सकते हैं। अब जब भी मार्केट, मान के चलो कि कल यहाँ पे अगर मार्केट नॉर्मल खुलता है, मतलब गैप अप या गैप डाउन नहीं होता है, उस कंडीशन में 100% प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट में यहाँ से सेलिंग प्रेशर काफ़ी ज़्यादा है और यहाँ से पैनिक सेलिंग आने की संभावना है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसके पीछे कुछ लॉजिकल बातें हैं जो मैंने आपको यहाँ पे टेक्निकली समझाया। अब दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है कि कुछ न्यूज इफेक्ट भी है। जैसे आपने देखा होगा कि इजराइल के बीच में हमास का कुछ न्यूज आने वाला है निगेटिव, जहां पे वार सा छिड़ गया है, तो ये भी एक गलत इंपैक्ट मार्केट पे दे सकता है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट कि गाइज आप लोग यहाँ पे बैंकेक्स का expiry, मिड कैप का expiry देखेंगे, वो expiry होने के कारण भी मार्केट में वोलेटिलिटी काफ़ी हाई हो जाती है। जबकि यहाँ पे देखिए प्रीवियस डे से ही और काफ़ी मतलब दो चार पाँच दिन से या एक वीक पहले से आप बात करेंगे तो ऑलवेज मार्केट क्या कर रहा है, जहाँ भी ओपन हो रहा है अप साइड में बहुत रेयर आपको देखने को मिलेगा, लेकिन डाउनफॉल आपको बहुत बड़ा देखने को मिलेगा। अप साइड में रेयर देखने को मिलेगा, डाउनफॉल आपको बार बार मार्केट देखने को मिलेगा। तो इसका मतलब होता है मार्केट का सेंटीमेंट तो ओवरऑल सेल साइड में है ही, लेकिन अगर ये न्यूज इफेक्ट भी हो जाए और साथ में ये जो एम पैटर्न है इसके अकॉर्डिंग मार्केट यहाँ पे ओपन होके और ये 300 को यहाँ पे ब्रेकडाउन कर देता है, तो आप मुझे बताओ कि इतने सारे रीजन एक साथ यहाँ पे मैच कर जाता है, एक साथ आपको ब्रेकडाउन भी मिल जाता है, तो क्या आपको यहाँ से यहाँ तक पैनिक सेलिंग नहीं मिल सकता? गाइज डेफिनेटली मैं तो बोलता हूँ 100 नहीं 200% मैं बोलता हूँ कि यहाँ से अगर प्रॉपरली ब्रेकडाउन मिलता है तो कोई नहीं रोक सकता है, बहुत बड़ा मोमेंटम मार्केट दे सकता है। 850 तक हम लोग टारगेट इनिशिएट कर सकते हैं। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात कि अगर ये एम पैटर्न जो मार्केट बनाया है इसको अगर फेल कर देता है, मान के चलो यहाँ पे ओपन होता है ऊपर जाने लगता है या फिर इस रेंज में मोमेंटम करने लगता है, तो गाइज ऐसा देखो इस रेंज में अगर मोमेंटम करता है 615 के ऊपर निकलता है तो यहाँ पर भी क्वांटिटी कम रखेंगे बाय साइड के लिए। टारगेट आपको ये 880 और 950 ये दोनों टारगेट यहाँ से हम लोग देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक टारगेट आप इसके बीच में भी ले सकते हैं लगभग 51,750 के करीब, ठीक है, ये वाला।
लेकिन गाइज मैं मानूंगा अप साइड में जाएगा क्यों? अप साइड में जाने के लिए इसको ये जो डबल टॉप यहाँ पे मार्केट लगाया है, एक तो इसको ब्रेकआउट करना पड़ेगा जो रेयरली मार्केट यहाँ पे कर पाएगा। दूसरा, मार्केट का सेंटीमेंट बिल्कुल अप साइड जाने का है ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटीमेंट क्या है, प्रीवियस दिनों से काफ़ी पहले से भी, लगभग एक से दो वीक से भी मार्केट ऑलवेज ट्राई कर रहा है डाउन साइड में जाने का। तो हम लोग का यहाँ पे बहुत सारे रीजन है जो इनडायरेक्टली मार्केट ये अप्रोच कर रहा है कि जब भी ओपन होंगे बहुत बड़ा डाउनफॉल यहाँ से आ सकता है। अब देखिए यहाँ पे एनालिसिस या फिर टेक्निकली सारे लॉजिक को भी बता दिया। क्या इतने बताने से प्रॉफिटेबल हो जाते हैं लोग? गाइस इतने बताने के बावजूद भी लोग गलतियां करते हैं, लॉसेस खाते हैं और मार्केट को सही तरीका से रीड नहीं कर पाते हैं। इसीलिए मैं एवरी डे अपना लॉजिकल video, मैं जो खुद ट्रेड करता हूं वो video, सारी video डालता हूं ताकि लॉजिक समझ पाओ। मैं कैसे ट्रेड इनिशिएट करता हूं, ट्रेड लेने के पीछे का क्या साइकोलॉजी होता है, बहुत सारी चीज़ें मैं ऑलवेज एक्सप्लेन करता हूं video में। अगर आप उस वीडियोज को देखते हैं जो प्रॉफिट वाला होता है, वहां से बहुत कुछ सीखने को मिलेंगे और इतना करने के बाद भी आप अप्लाई नहीं कर पाते हैं live मार्केट में, तो गाइज आपके लिए एक सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। आप फ्री TELEGRAM चैनल इस video के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहां से ज्वाइन कीजिए और मेरे चैनल में दो दिन सिर्फ स्टे कीजिए, आपको दो दिन के बाद रिजल्ट मिल जाएगा। वहां के live लेवल्स को सिर्फ आप देखिए, ऑब्जर्व कीजिए, आपको ट्रेड नहीं करने हैं, आपको एक्यूरेसी पता चल जाएगा कि मैं किस लेवल का काम करता हूँ, ठीक है। ये इसके कोई पैसे कोई चार्जेज नहीं लगते, सारे लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे ये nifty का आप चार्ट देख रहे हैं। nifty में क्या हुआ, जो गैप यहाँ पे मार्केट बनाया था, इस गैप को अभी तक मार्केट यहाँ पे फिल नहीं किया है, ठीक है। और यहाँ पे आपने banknifty को देखा, banknifty देखो जो गैप यहाँ पे banknifty बनाया था उस गैप को क्या किया, फिल कर लिया। डिफरेंस देख रहे हो आप, banknifty ने गैप फिल कर लिया, लेकिन nifty क्या किया है, nifty गैप को फिल नहीं किया है। इसका मतलब है अगर मैं हंड्रेड परसेंट में हंड्रेड परसेंट नहीं लूँ, फाइव परसेंट सिर्फ लेता हूँ, ठीक है, ठीक है, फाइव परसेंट चांसेस मैं ले सकता हूं कि मार्केट यहां से ओपन होके अगर यहां से ऊपर जाता है तो फाइव परसेंट चांसेस है कि मार्केट यहां से इस गैप को पहले फिल करना चाहेगा और इस लेवल तक जरूर आना चाहेगा। मोस्ट प्रोबेबिलिटी अगर यहां से मार्केट में इतना सेलिंग प्रेशर आने के बाद भी मार्केट में यहां से अगर कैपेसिटी होता है मार्केट को यहां तक जाने का, इसको ब्रेकआउट करने का, तो डेफिनेटली यहां तक भी प्रेशर जरूर होगा आने का, ठीक है। तो ये चीजें हम लोग यहां पे कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन मार्केट मोस्ट प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट का सेंटीमेंट डाउन है, banknifty ऑलरेडी सेगमेंट, अ, सारे, अ, सेंटीमेंट जो मार्केट का है banknifty का उसका भी डाउन है। यहां पर देखिए गैप अप गैप डाउन हुआ था प्रीवियस डे और इसके बावजूद मार्केट इतना बड़ा सेलिंग प्रेशर फिर से ट्राई किया अपसाइड में जाने का, लेकिन जहां से गैप डाउन हुआ था इस लेवल को टच भी नहीं कर पाया, ब्रेकआउट तो दूर की बात है, टच भी नहीं कर पाया। फिर से अगेन सेल साइड में यहां पे आया, अगेन सेल साइड में, तो इसको क्या बोलेंगे, इसको एम पैटर्न बोलेंगे प्योरली। क्यों? क्योंकि ये नेकलाइन और ये नेकलाइन दोनों एक पोजीशन पे नहीं है।
अगर ये दोनों एक पोजीशन पे रहता है, मतलब ये वाला भी पिक पॉइंट इसी लेवल के पास टच होके यहाँ से नीचे आता, तो मैं मानता कि इसको एम पैटर्न भी बोल सकते थे या फिर इसको डबल टॉप भी बोल सकते थे। एम पैटर्न तो इसको बोलना ही बोलना है, लेकिन डबल टॉप नहीं बोल सकते हैं इस कंडीशन में, ठीक है। लेकिन दोनों पीक पॉइंट अगर एक पॉइंट पॉइंट पे बनता है या फिर एक स्ट्रेट लाइन पे बनता है, हॉरिजॉन्टल लाइन पे बनता है, यहाँ पे बनता, तो इसको जरूर हम लोग डबल टॉप भी बोल सकते थे। लेकिन अब सवाल आता है कि मार्केट का क्लोजिंग यहाँ पे है, ठीक है, लेकिन एम पैटर्न बना हुआ है, इसका जो नेक लाइन है वो कहीं ना कहीं हमारा यही सपोर्ट लाइन है। तो आप इसमें भी देख रहे हैं मार्केट का सेंटीमेंट ओवरऑल जो है वो डाउन साइड के लिए है और banknifty का अभी आपने देखा उसका भी क्या है, डाउन साइड के लिए है। तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी है न्यूज को देखते हुए टेक्निकली सारी चीजें मार्केट यहाँ पे क्या दिखा रहा है, डाउन साइड दिखा रहा है। अगर मार्केट यहाँ पे 24,700 ये जो सपोर्ट लेवल है, जो रेंज सपोर्ट है, इसके नीचे मार्केट अगर क्लोजिंग दे देता है ओपनिंग के साथ, तो दुनिया का कोई पावर मुझे लगता है कि नहीं रोक सकता है आपको ये सारे टारगेट देने से, ईजिली देगा। इसके पीछे रीजन एक और है कि banknifty भी कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट लेवल को ब्रेकडाउन करते हुए दिखेगा और जैसे इस लेवल के नीचे क्लोजिंग किया तो डेफिनेटली वो भी एक बड़ा टारगेट देगा, ये भी trending हो जाएगा डाउन साइड में। और दोनों का जब डायरेक्शन एक हो गया तो गाइज फिर तो रोकने वाला यहाँ पे कोई मिलेगा ही नहीं। सिर्फ आपको ट्रेड में इंटर करके बैठना है, वॉच करना है, अपने टारगेट के लिए वेट करना है। डेफिनेटली वो बहुत बड़ा टारगेट देके आपको सिंगल डे में जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर थोड़ा सा भी मार्केट कहीं ना कहीं इस रेंज में आ जाता है तो फिर आपको चुपचाप बैठकर देखना है, आपको थोड़ा सा भी कोई भी ट्रेड के बारे में तो सोचना ही नहीं है, लेने के तो दूर की बात है। सिर्फ आपको वेट एंड वॉच करना है जब तक इस लेवल में और इस लेवल के बीच में मार्केट रनिंग करता है, तो ये एक साइडवेज मार्केट को इंडिकेट करता है। ऐसे में अगर आप बाय करेंगे डेफिनेटली यहाँ पे क्या होगा, ओनली आपका कैपिटल नुकसान होगा, प्रीमियम डीके होगा, अल्टीमेटली आपको लॉस करेगा और आपको समझ में भी नहीं आएगा कि इसके बाद करे क्या। तो इसीलिए ऐसे मार्केट में कम से कम trading करने से अवॉइड कीजिए और जब मार्केट प्रॉपर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन आपको दिखाता है तो डेफिनेटली वहाँ पे हम लोग अच्छी क्वांटिटी या रेगुलर क्वांटिटी बाय सेल कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे सेंटीमेंट सारे डाउन है, सब कुछ मार्केट के अकॉर्डिंग हम देख पा रहे हैं, लेकिन कल अगर मार्केट यहीं पे गैप डाउन ओपन ना होके नॉर्मल ओपन होके इसको ब्रेकडाउन करता है तो गाइज हम लोग को इतना बड़ा मोमेंटम मिल सकता है, ठीक है। तो इस चीज़ पे हम लोग जरूर फोकस करेंगे। live मार्केट में सारे अपडेट आपको फ्री TELEGRAM में जरूर मिलेंगे, सारे लिंक इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कर सकते हैं। गाइज video पसंद आया तो video को लाइक शेयर और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तभी आपको कोई भी वीडियोज मैं डालूंगा तो उसका लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक जा पाएगा और आप उससे बहुत कुछ सीख पाएंगे।